पाकिस्तान क्रिकट, rest in peace, RIP पाकिस्तान क्रिकट, खतम, बाइबाई, टाटा, गुडबाई, गया, जी हाँ, बिलकुल पाकिस्तान क्रिकट खतम हो चुकी है, बंगला देश ने इनकी कबरें खोद दी है, अब आप और मैं मिलके इनके जनाजे पढ़के इनको दफनाएंगे जी हाँ, बिलकुल लेकिन एक चीज़ में पाकिस्तान की तारिफ करनी बनती है और वो मैं बिलकुल करूँगा, पाकिस्तान की क्रिकट एक ऐसी कॉंसिस्टेंसी दिखाती है, एक ऐसी उनकी कॉंसिस्टेंसी है, जो ना इंडिया की है, ना एस्ट्वलिया की, ना निपाल क हता के यूगंडा के भी नहीं हो और वो consistency क्या है इनकी मूँ काला करवाई जो ट्रैबलिंग टीम है वो तीन तीम spinner के साथ जा रही है लेकिन आप सिर्फ फास्ट बालों के चक्रों में पड़े हुए आपने spinner खिलाने ही नहीं है ये चमन चमकीला इसके बरो से बैखे हो आप इसके बरो से आपने spinballing attack रखा हुआ ये हमारा जी all round रहे है ये पता नहीं कौन सा all round रहे हैं आपका किस मर्ज की दवा है ना ये batsman की गिंते में आता है ना ये baller की गिंती में आता है अब रहार हमेच किस मर्ज की दवा है भाई आखिर उसको कब खिलाओगे आप बस fastballer खिलाने के चक्रों में पड़े होगे हैं बंगलादेश टीम तीन-तीन spinner के साथ जा सकती है लेकिन आप आपको नहीं आप यह क्या पिद्धी क्या पिद्धी का शोरबा अभे इतनी सी तेरे अंदर जान है खेलने आया तो टेस्ट क्रिकेट ऐसे खेली जाती है हां और किंग साहब किंग साहब को सिल्यूट करना वड़ेगा कौन सा किंग वही एक जो अकेला इकलोता दुनिया का किंग घेंटे का किंग बाबर आज उसको आज सिल्यूट करो सभी सभी आज उसके सामने गिर जाओ वए बस captaincy के पिछे लड़ना अपनी positions के पिछे है फलाना उपर नहीं जाएगा नीचे नहीं आएगा यह अगर मर भी रहे होते हैं इनको गोली लग जाती है यह तब इ तब ली बाहर बैठते क्यों क्योंकि कुछा है कि कोई मेरिट पर आ कर लड़का को अपनी जगाना बना बना पहर है शाहिन अफ्रिद की बात कर लेद वसीम अक्रम प्रेज़ेंट एरा के वसीम अक्रम शाहीन अफरीदी है ना भई हाँ जिनकी पेस अभी 125, 26, 28 रह गई है और ये बज़ुर्ग इन बज़ुर्गों ने फिर भी 141 निका लिए मुहम्मद अली इनकी 141 थी लेकिन शाहीन अफरीदी उनकी अब कौन सा मूरक होगे अब कौन सी प्रेस कोंफरेंस करोगे बोलोगे क्या जबकि हम भी परेशान है जो आप को ट्रॉल करते हैं इतना आज हमें भी वर्ड्स नहीं मिल रहे हैं कि हम बोलें तो बोलें क्या आपके उपर क्योंकि बेज़ती बत्तमीजी देखो कितना अच्छा करते हैं एंसे दिया गया उनको खेलने के लिए लेकिन आप तो ठेर के नहीं ऐसी क्रिकट नहीं चाले आपके कोचिस के कैरियर भी इस पर खत्रॉल है बेलकोल टोटल फिनिश है क्या स्कोर्स आप करते हो पांच, दस, पंदरा, बीस और है ये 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 एशिया के डॉन ब्रेडमेन है ये एक बंदे ने कल किसी ने ट्वीट किया था कि ये एशिया का डॉन ब्रेडमेन आने वाले टाइम पे आपको पता चलेगा ऐसा होता है डॉन ब्रेडमेन अब अपनी अकल पर मूत ले तो जाद ही अच्छा है वरना बाकी तो कुछ है नहीं है ना बचा नहीं है पाकिस्तान में अगर सिरियस नोट में बताओ ना आपके पास सिर्फ एक प्लेयर है पाकिस्तान क्रिकेट टीम पूरी पाकिस्तान क्रिकेट है अभी तक सिर्फ एक ही ये this player मुझे नजरों में सामने आये और उस player का नाम हैят Séum Sha बिलखुल at fuck at western ask so मतलब एक लेवल होता कि जलालत का भी एक लेवल होता है जहां से जलालत का लेवल ध्यान से सुनना आप ही के लिए बात कर रो जो वीडियो देखते हैं उनके लिए नहीं वाई जिनके उपर आज का टॉपिक है उनके लिए जहां पे जलालत का लेवल खतम होता है आपका वहां से शुरू होता है, आपका लेवल इतना, मतलब अब जवाब क्या दोगे, अब आप कहोगे क्या, पहले आप इतना ओवर कॉल्टिटेट हो जाते हो कि आप बिल्कुल डिकलेर करते थे चार सो अट फालीस पे, वो यार उस्वर इजवान को डबल संच्री तो करन जो लक्ष आपने दिया था एक पहाड जितना लक्ष, टीस का, जो के बंगलादेश की टीम ने मरमरा के चेस किया, उनकी कोई विगड नहीं दस विगड़ों से जीता है मरमरा के, तो वो पहाड जितना लक्ष थोड़ा और पहाड हो जाता, पहले आप और कॉन्फिडेंसी जो आपके बसीम अकरम, बसीम अकरम ओरीजनल उले, नहीं मैं शाहीन अफिडी की बात कर रहा हूँ हिर intentar आप कि हम दानी कुसा बाल कि आप में से कितने लोग को लगता है कि शाहीन Nilबुर को रेट करूंगा धसमे से तो जीरो रेट अच्छा बाल नेपाल का गुलिशन जा एं, वजल अध फारूक पारूक्य तो इसे वह रोता है वह आप स्कोर क्या करते हो बाबराजम जीरो आपके कैप्टन शानमसुद वो चलने का नाम ही नहीं नहीं ले रहे हैं उनकी टांगे ऐसी हैं ऐसे उनकी टांगे नहीं सीधी हो रही है उसके बाद आपके जो साय मयूब पता नहीं कहां से पकड़के ले आया आप इनको कहां से लाया साय मयूब पता नहीं समझ में भी नहीं आ रहा है अब दूल्ला शफिक वो एक मैच में चलेगा बाकी पचास मैच में आपकी उसको उसकी हालती आपको खराब दिखेगी उसकी होदा तो फिर जलालत और भी जादा होनी थी अब बिलकुल अभी आप देखो के महदी हसन मिराज स्पिनर होके चार विकट्स ले रहा जिस मैच में पाकिस्टान ने इस्पिनर खिलाया ही दी वहां पे स्पिनर चार चार विकट्ट ले रहा है या शाकीब लहाद ती विडियो ज़ूर देखना मडर के अक्यूस थे उनके उपर मडर चार्जिस के इलजमात लगे हो गए पूरी डिटेल में वीडियो बनाई वी हो वो शाम को आप देख लेना जी हैं उनके स्पिनर किस तरह की बॉलिंग कर रहे हैं उनके पेसर भी कैसे उनका एक निया डेब्यू टार्ट सा वही किस पेस से वालिंग कर रहा था शाहिन अफदीदी तेरी उमर गई था वो भी वही और तेरी पेस 128 तक रह गई है और बातें तुम से कोई करवा ले सोचना भी मा कोने अश्राफ कोई Planning Bangladesh से में इसनका गजखन किसलेट्रह यह आप का जवाब यह रिए बrokसित ही तो तो लाइक कर दो याद, तुम भी उन जैसे, वीडियो को लाइक कर दो भई, मिलते हैं आपको एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिये,